दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं आप लोगों की सेवा में। आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानते हैं चिरौंजी के दानों के फायदों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मीठी चीज़ों में खास तौर पर इस्तेमाल होने वाली चिरौंजी में ऐसे कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद होते हैं, स्वास्थ्य के लिए कई सारी बीमारियों से लड़ने में सहायक होते हैं। दोस्तों, चिरौंजी में प्रोटीन की पर्याप्त मात्रा पाई जाती है। इसके अलावा इसमें विटामिन सी और विटामिन बी भी पर्याप्त मात्रा में होता है। वहीं इससे बनाए गए तेल में एमिनो एसिड और स्टीयरिक एसिड भी पाया जाता है। दोस्तों, हालांकि ये एक महंगा ड्राई फ्रूट है, लेकिन इससे होने वाले स्वास्थ्य लाभ वाकई में बेजोड़ है और बहुत ही लाजवाब है, जो शरीर को कई सारे लाजवाब फ़ायदे देता है और कई सारी बीमारियों से बचा कर रखता है। लेकिन दोस्तों, इसके जो फ़ायदे हैं वो हर किसी को पता नहीं होते हैं, कितना ये बेनिफिशियल होता है, कितना ये अनमोल होता है स्वास्थ्य के लिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको उन फ़ायदों को बताने वाले हैं जो अधिक व्यक्ति नहीं जानते। तो चलिए दोस्तों, अब बताते हैं इसके कुछ मेन फ़ायदों के बारे में। दोस्तों, चिरौंजी में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। कुछ मात्रा में इसका सेवन करेंगे तो शरीर की प्रोटीन की आवश्यकता की पूर्ति आप कर लेंगे। आपके शरीर में प्रोटीन की कमी है तो उस लिहाज से आपके लिए चिरौंजी खाना बहुत ही बेनिफिशियल हो सकता है। दोस्तों, आप चाहे तो इसे कच्चे रूप में भी खा सकते हैं या फिर किसी भी स्वीट डिश के साथ इसको पकाकर इसका सेवन आप लोग कर सकते हैं। दोस्तों, किसी को अगर शारीरिक कमजोरी है, बहुत ज़्यादा कमजोरी फील होते हैं, चक्कर आते हैं, एनर्जी की कमी महसूस करते हैं, तो उसके लिए भी चिरौंजी खाना बहुत ही बेनिफिशियल होता है। यह शारीरिक कमजोरी को दूर करने के साथ क्षमता का भी विकास करेगा। रोगों से लड़ने की जो क्षमता होती है अगर वो कम है शरीर में तो बहुत सारे रोग आपको अपनी चपेट में ले सकते हैं। ऐसे में बहुत ज़रूरी होता है कि शरीर का इम्यून सिस्टम मजबूत हो ताकि रोगों से लड़ने की क्षमता में भी आपके विकास में मदद आए और शरीर से लड़ने की क्षमता आपकी बढ़े। तो ऐसे में भी चिरौंजी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। दोस्तों, सर्दी जुकाम की अगर किसी को प्रॉब्लम है तो ऐसे में भी चिरौंजी खाना बहुत फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, इसे दूध के साथ पकाकर प्रयोग में लेने से आपको सर्दी जुकाम की तकलीफ़ से फ़ायदा होता है और सर्दी जुकाम आपके दूर हो जाते हैं। दोस्तों, चिरौंजी एक बहुत ही कारगर सौंदर्य उत्पाद भी है। जी हाँ, इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे पर चमक आती है और कील मुहासे जैसी समस्याएं दूर होती हैं। अगर आपके चेहरे पर दाग है तो इसको पीसकर प्रभावित जगह पर आप लगाएंगे तो आपका चेहरा बेदाग हो जाएगा और जितने भी काले धब्बे हैं या फिर कील मुहासे हैं वो सारे दूर हो जाते हैं अगर आप इस तरीके से चिरौंजी का प्रयोग करते हैं तो।
इसके अलावा दोस्तों, अगर आपकी रंगत गहरी है तो भी आप इसके पेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, यही थे चिरौंजी के लाजवाब फ़ायदे, जो कि अधिकतर व्यक्तियों को पता नहीं होते हैं कि छोटी छोटी चिरौंजी के इन छोटे छोटे दानों में कितने सारे स्वास्थ्यवर्धक गुण छुपे हुए होते हैं। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की जानकारी आप सभी लोगों के लिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। धन्यवाद दोस्तों।